तो हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे शाहरुख खान की फिल्म जवान, रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल और Prabhas की फिल्म कल्कि के बारे में। और आपको बताएंगे इन तीनों फिल्मों ने शुरुआती 28 दिनों में इंडिया से कितना नेट कलेक्शन कर लिया और दुनिया भर से लगभग कितनी करोड़ की कमाई कर चुकी है। और इसी के साथ जानेंगे इन तीनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म ने मारी शुरुआती 28 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर बाजी, कौन बना आज का सबसे बड़ा सुपरस्टार और कौन सी फिल्म बनी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। तो दोस्तों यह सब जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर ले ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे सबसे पहले। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं शाहरुख खान की फिल्म जवान के बारे में। तो आपको बता दो एटली कुमार के द्वारा डायरेक्ट की गई ये फिल्म, जिसे 250 करोड़ के बजट से बनाया गया और एक्शन से भरपूर फिल्म होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया। अगर बात करें जवान फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में तो आपको बता दो पचहत्तर करोड़ से ओपनिंग लेने वाली ये फिल्म अपने पहले हफ्ते तीन सौ नब्बे करोड़ के इंडिया से नेट कलेक्शन कर लिया था और दुनिया भर से लगभग छः सौ बिरानवे करोड़ की कमाई कर चुकी थी। और शुरुआती अट्ठाईस दिनों तक आते आते जवान फिल्म का कलेक्शन छः सौ पंद्रह करोड़ का हो गया था और वर्ल्ड बॉक्स ऑफिस पर ग्यारह सौ करोड़ का आंकड़े को टच कर लिया था। अगर बात करें रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में तो आपको बता दूं सौ करोड़ के बजट से बनने वाली ये फिल्म जिसे संदीप रेड्डी ने डायरेक्ट किया था और एनिमल फिल्म अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर तिरसठ करोड़ की ओपनिंग की थी और वर्ल्ड बॉक्स ऑफिस पर एक सौ सोलह करोड़ कमाने में कामयाब रही, जबकि अपने पहले हफ्ते इंडिया से तीन सौ साठ करोड़ का नेट कलेक्शन कर लिया था और दुनिया भर से लगभग छह सौ करोड़ की कमाई कर चुकी थी। और शुरुआती अट्ठाईस दिनों तक आते आते एनिमल फिल्म का कलेक्शन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर पाँच सौ चालीस करोड़ का हो गया और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर आठ सौ अस्सी करोड़ का आंकड़े को टच कर लिया था। अगर इन दोनों फिल्मों से Prabhas की फिल्म कल्कि की कंपैरिजन करें तो आपको बता दूं नाग अश्विन के द्वारा डायरेक्ट की गई यह फिल्म जिसका बजट 600 करोड़ रुपया था और कल्कि फिल्मों को लगभग दुनिया भर से लगभग 6000 स्क्रीन पर रिलीज़ किया गया और इतने ज़्यादा स्क्रीन पर रिलीज़ होने की वजह से कल्कि फिल्म अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर पंचानवे करोड़ की ओपनिंग की और दुनिया भर से लगभग एक सौ सतहत्तर करोड़ की कमाई की। लेकिन पंचानवे करोड़ से ओपनिंग लेने वाली यह फिल्म अपने पहले हफ्ते चार सौ चौदह करोड़ का कलेक्शन किया, जबकि अपने सत्ताईसवें दिन यह फिल्म एक करोड़ अस्सी लाख का। अगर बात करें कल्कि फिल्म का अट्ठाईस दिनों के टोटल इंडियन और world wide box office collection के बारे में तो कल्कि फिल्म अपने अट्ठाईसवें दिन यानी आज इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग दो करोड़ कमाती नजर आ रही है, जिसे कल्कि फिल्म का कलेक्शन शुरुआती अट्ठाईस दिनों में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर छः सौ तेईस करोड़ का हो जाएगा और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर ग्यारह सौ पैंतीस करोड़ का आंकड़े को टच कर लेगी। तो दोस्तों आज के कलेक्शन के मामले में Prabhas की फिल्म कल्कि ने मारी बॉक्स ऑफिस पर बाजी और कल्कि बना आज का सबसे बड़ा सुपरस्टार।